हालो फ्रेंग्स मैं मादरी और मादरी वाला कीच्यन में आप सको लोगो का मोगोशा अगर तो आज हम आपके सास Alum करेंगे पेडिस तो आप इसे पेडिस भी खाते हैं कचोल भी कह सकते हैं जो मंचा है उू भी कह सकते हैं यह बहुत ही डिलेसियस और बहुत ही टेश्टी और बहुत ही करारे और बहुत ही खस्ती नास्ती बनते हैं तो चलिए इसी बनाना शुरू करते हैं किस भी शुरू करने से पहले चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और जबसे ज़़ा सेर कीजिए पेटिस बनाने के लिए हमने यहां मैदा लिया हुआ है और इसमें हम जो है कि मसल करके डालेंगे अजवाइन अजवाइन का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आता है और इसमें हम डालेंगे घी इसमें घी डाल करके हम इसे मिस करेंगे और हाथों से अच्छे से इसे मिक् और बहुत ही सॉट भी नहीं होना चाहिए और टेस्ट की कॉडिंग हम इसमें डालेंगे नमक नमक को भी डालके हम इसमें मिक्स कर लेते हैं देखे हमारा डोल अबके तयार है और इससे हम 10-15 मिनट रेष्ट होने के लिए रख लेते हैं कि अच्छे से यह सेटल हो जाए तो जब तक आठा हमारा रेष्ट ले रहा है तब तक हम उसके फिलिंग बना लेते हैं तो तेल को हम गरम होने देते हैं तील हमारा गरम हो चुका है, तो इसके अंदर हम तड़का लगाएंगे जीरे का और जीरे को चटकने देते हैं इसमें हिंक डालेंगे, हिंका फ्लिवर इसमें बहुत ही अच्छा आता है है और इसमें फोड़े से हमने तो यहां हरी मेच लिए है इसके अंदर यह दो सबूए भी हम डालेंगे ए एंदर डालेंगे हमने यहां अध कलेश का है तो इस आधा चमच हली पाउडर, आधा चमच बेर लाड मीच और आधा चमच गरा मसाला उन सब को हम थोड़ा सब भून लेते हैं कि मसाले का जोएगी तच्या पन का प्ली गरना आए तो मसाले हमारे भून जुके हैं तो यहां मैं हरी मटर ले रही हूं तो इसी मटर को मैंने उबा इसके अंदर इसे भी हम हाथों से मैस करके डाल देते हैं तो मैंने यहां दो वालू का इस्तिमान करें हैं तो यहां मेरे पास दो वालू हैं डोलू को मैं इसके तोर करके डाल देते हैं तो अग इसे हम चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और दबाते हुए जिससे कर दो क्या तो किए हमार यालो में इच्छे से माय गोज सो हो जाई है है ऐसमें हम ढॉलेंगे स्वाधन सान कि इसमें हम नाल लेते हैं स्वाधन सान नम को भी डाल के हमता है है नाल देते हैं थोड़ा सा धनी या अपति भाधनी प decisive इसमे डालेते हैं, आप at convention करके तयार कि अब ढैस को बन कर देते हैं है और इसे हम किसी पर लाइ ट同े चोपर कर लेते हैं तो हमाने पंदर से 20 मिनट हो गिया है और absolute की हमारे हैस्ट ले निया है , तो एब इसे हम एक बार से रोटी बे! आप उसी है और इसकी हैं चोटी चोटी लोईए बनाएंगे तो हम एक एकए पैंगे अप जैसे रोंटी बेते हैं बिल्कुर उसी रोंटी के यह कार का हमें बेल जा है तो हम इसी तरह हैν सार प्रनाब कर हो अजय अगर?, तो इसमें मैं डाडा लेता हैं, कालफोर डालके हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, कालफोर डालके हम रसी इसकी लेयर तफार करने हैं, अब हम क्या करेंगे, जो में रोटी बनाई हुई है, इसके अंदर इसे लगाएंगे, तो हम इसके अंदर जो है, ऐसे, चाबु तर कि इसके उपा से हम दूसरी रोटी को लगा लेते हैं तो सेम प्रोसेस से दुबारा भी इसी तरह हमें करना है दूसरी रोटी पे हम इस लेयर को लगाएंगे इस तरह तो दूसरी भी लगा लिया अब हम इसके उपर तीसरी रोटी डालते हैं तो आपको दीख रहेंगे कि यह मेरी चोथी रोटी है इस चोथी रोटी पे भी मैंने लगा लिया है तो अब हम क्या करेंगे इसे जो है हम इस तरह से इसे पैक करेंगे पैक हमें ऐसा करना है कि इसमें कोई गुबारे नहीं होने चाहिए कोई हवा नहीं होने चाहिए इसमें तो ऐसे हम प्रेज करकर कि इसको हम ऐसे लपेट दे जाएंगे जिससे कि हम इसमें कोई हवा कोई लेयर्स नहीं जाने चाहिए जो किसमें भी जी बिएатель की यह को यह अधिंगे आधिए इसमें कोई हवा नहीं है एक एक बिल्कुल टाइट है और हम कुल इसी तरह के दाना है कि देखिभी टाइट लेट लिया है कि अब क्समी can do तो यह देखे एक दो तीन चार पांग छे साथ आप नौ दस यह दस है दस लोईया बन करके हमारी तयार हुई है क्या करेंगे कि हम इसमे से एक लोई उठाएंगे और इसको यहात इसा साहें से बिल भी जाएएंगे और आपको जितनी बड़ी पूरी बनाते लेते हैं तो हम Lesley ज़ना है देके इस तरह करकर भång करते हैं अब हिसके भाई युम इस टीपिंग बनाए है इसके उपर से एश्टिपिंग को डालना है इस तरह देखें मैंने इस टिपिंग को डाला देया अब क्या करना है पानि हमें लेना है लगाना है अब इसके से हमें दोसरी पूठी लेना है और हाथ Bryce करना है जिससदे कि हम इसे अच्छे से पानी से जो पानी लगाएं ना तो अच्छे से चपक जाएगी है ऐसे और फिर ये फ्रोसिस दूसरे बानी पर भी करना है हमें इस तरह हाथों से अच्छे से बन चुके हैं और हम क्या करेंगे एक प्लेट लेंगे और इस प्लेट में इसको सारे उठा करके रख लेंगे और अब हम चलेंगे इसे फ्राई करेंगे तो हमारे जूए एक प्राउम में पांच प्लंगर के तयार होते हैं और चलती हैं से हम प्राई करते हैं तो तेल हमारा गरम हो चुका है तो अब इसके अंदर हम एक एक कचोड़ी को उठा करके डालेंगे और तुरंत हमें टच भी नहीं करना है तो तरट देल के बाद ही नास्ते हमारे फ्राइब हो रहे हैं जो इसकी लेयर है आपको दिख रहे होगी इसकी लेयर बहुत ही अच्छी से खेल के आई है नास्ते के हमारे तो दोनों तरफ से हम इसे गुल्डें ब्राउन कलर के हो तक इसे फ्राइब कर लेते हो दोनों तरफ से हमारे नास्ते फ्राइ अपने घर में इसे तोड़कर करके कि इनास्तै करके मैं नास्तै करके आपको दिखा रही हूं कितनी टेश्टी और कितनी ग्रिस्पी बने हुए है और इसकी लेयरे में बहुत ही अच्छी और आपको दीख रहा होगा इसकी सारी लेयरे विल्कुल खेल करके आई हुई है और आप इसे चाहें तो टमाटर कचप के साथ भी इसे इंड़ाई खर सकते हूँ और इस तरह की न एक वाज द लगते हैं, बहुत ही करार हैं, मैंने आपको तोर करके भी दिखाया है, तो अगर रिस पी लगे तो आप पर से जरूर टाइए करें, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, और ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सस्क्राइब करें और वेल आइकन पर भी फ्रेज करें कि जब भी मैं कोई नई रेस्पी आनो तो उसके नोटिफिकिसन आपको तुरंत मिलें तो अगली रेस्पी लें के अगले दिन हाजी होते हैं तब तक के लिए बाइबाए